कक्षा आठवीं, विषय हिंदी व्याकरण। हिंदी व्याकरण में आज हम काल भाग दो पढ़ेंगे। बच्चों, काल के पिछले वीडियो में हमने वर्तमान काल और उसके तीन प्रकार की परिभाषा और उदाहरण पढ़े थे। इस वीडियो में हम शेष दो प्रकार के बारे में पढ़ेंगे। अब बच्चों, हम भूतकाल के बारे में पढ़ेंगे। सबसे पहले भूतकाल की परिभाषा पढ़ेंगे। क्रिया के जिस रूप से बीते हुए समय का पता चलता है उसे भूतकाल कहते हैं। अर्थात बच्चों, जब हमें यह पता चले कि क्रिया बीते हुए समय में हुई है तो उसे भूतकाल कहते हैं। भूतकाल के तीन प्रकार होते हैं। पहला सामान्य भूतकाल, दूसरा अपूर्ण भूतकाल और तीसरा पूर्ण भूतकाल। अब हम सामान्य भूतकाल की परिभाषा पढ़ेंगे। क्रिया के जिस रूप से यह पता चलता है कि क्रिया बीते हुए समय में हुई है, लेकिन इनके पूरे होने या न होने की कोई जानकारी नहीं है, तो क्रिया के ऐसे रूप को सामान्य भूतकाल कहते हैं। अर्थात बच्चों, जब हमें वाक्य में यह पता चले कि क्रिया जो है वह बीते हुए समय में हुई है, लेकिन क्रिया हमारी पूरी हुई है या अधूरी रह गई है, इस बात की कोई जानकारी ना हो, तो क्रिया के ऐसे रूप को सामान्य भूतकाल कहेंगे। जैसे पहला उदाहरण है, बच्चे रेत का घर बनाने में जुट गए। अब बच्चों, इस वाक्य में क्रिया हुई है घर बनाने की। अब इसमें, इस वाक्य में हमें सिर्फ यह पता चल रहा है कि क्रिया कौन सी हुई है, लेकिन जो उनके घर बनाने का काम शुरू हुआ था वह पूरा हुआ है या अधूरा रह गया है, इस बात की कोई जानकारी नहीं है, तो यह हमारा सामान्य भूतकाल होगा। दूसरा उदाहरण है, कमल ने प्रतिज्ञा की। अब बच्चों, इसमें प्रतिज्ञा करने की क्रिया हुई है, लेकिन क्रिया पूरी है या अधूरी रह गई है, इस बात की कोई जानकारी नहीं है, इसलिए यह भी हमारा सामान्य भूतकाल होगा। सामान्य भूतकाल में क्रिया के अंत में आ, ई तथा ए जुड़ा होता है। बच्चों, जैसे मैंने उदाहरण में आपको बताया था, बच्चे रेत का घर बनाने में जुट गए, गए, वहाँ पर ए आया है, इसलिए वह सामान्य भूतकाल है। दूसरा उदाहरण था, कमल ने प्रतिज्ञा की, यहाँ पर भी की, ई की मात्रा आई थी, इसलिए यह भी सामान्य भूतकाल था। तो बच्चों, यह जो आ, ई और ए है, यह सामान्य भूतकाल पहचानने के चिन्ह होते हैं।
दूसरा प्रकार है अपूर्ण भूतकाल। सबसे पहले परिभाषा पढ़ेंगे। क्रिया के जिस रूप से यह पता चले कि क्रिया भूतकाल में शुरू हुआ था, पर वह बीते हुए समय में पूरी नहीं हुई, उसे अपूर्ण भूतकाल कहते हैं। अर्थात बच्चों, जब हमें यह पता चले कि क्रिया जो है वह बीते हुए समय में हुई थी, लेकिन वह अभी पूर्ण नहीं हुई है, वह क्रिया अभी तक जारी है, तो क्रिया के ऐसे रूप को अपूर्ण भूतकाल कहते हैं। जैसे प्यास से मेरा गला सूख रहा था। दूसरा उदाहरण है, बच्चे पाठशाला जा रहे थे। अब बच्चों, इन दोनों वाक्यों में यह पता चल रहा है कि क्रिया जो है वह बीते हुए समय में अर्थात भूतकाल में शुरू हुई थी, लेकिन वह क्रिया अभी जारी है, उनके समाप्त होने की कोई जानकारी नहीं है, इसलिए यह दोनों वाक्य अपूर्ण भूतकाल होंगे। अपूर्ण भूतकाल में क्रिया के अंत में रहा था, रही थी, रहे थे का प्रयोग होता है। तीसरा प्रकार है पूर्ण भूतकाल। सबसे पहले हम परिभाषा पढ़ेंगे। क्रिया के जिस रूप से यह पता चलता है कि क्रिया भूतकाल में शुरू हुई और वह भूतकाल में ही पूर्ण हो गई थी, तो क्रिया के ऐसे रूप को पूर्ण भूतकाल कहते हैं। अर्थात बच्चों, क्रिया के जिस रूप से हमें यह पता चलता है कि क्रिया जो है वह भूतकाल में ही समाप्त हो चुकी है, तो उसे पूर्ण भूतकाल कहते हैं। जैसे पहला उदाहरण है, रात काफ़ी निकल चुकी थी। दूसरा उदाहरण है, हम बाजार गए थे। बच्चों, इन दोनों उदाहरणों में यह पता चल रहा है कि क्रिया जो है वह बीते हुए समय में हुई थी और वह बीते हुए ही समय में पूर्ण हो चुकी थी, इसलिए यह दोनों वाक्य पूर्ण भूतकाल है। पूर्ण भूतकाल में क्रिया के अंत में आ था, ई थी, ए थे का प्रयोग होता है। काल का तीसरा प्रकार है भविष्य काल। सबसे पहले हम परिभाषा पढ़ेंगे। क्रिया के जिस रूप से आने वाले समय का पता चलता है उसे भविष्य काल कहते हैं। अर्थात बच्चों, जब हमें पता चले कि क्रिया जो है वह आने वाले समय में होने वाली है तो उसे भविष्य काल कहते हैं। भविष्य काल का एक प्रकार होता है सामान्य भविष्य काल। अब हम सबसे पहले सामान्य भविष्य काल की परिभाषा पढ़ेंगे। क्रिया के जिस रूप से यह पता चलता है कि क्रिया सामान्य रूप से भविष्य में होने वाला है, उसे सामान्य भविष्य काल कहते हैं।
जैसे लड़के नदी में तैरेंगे। दूसरा उदाहरण है, गर्मी की छुट्टियों में हम श्रीनगर जाएंगे। अब बच्चों, यहाँ पर तैरेंगे और जाएंगे, इन से बोध हो रहा है कि कार्य जो है वह सामान्य रूप से आने वाले समय में पूरा हो जाएगा, इसलिए ये क्रियाएं सामान्य भविष्यकाल की हैं। सामान्य भविष्यकाल में क्रिया के अंत में एगा, एगी, एंगे, ऊंगा, ऊंगी आदि का प्रयोग होता है। धन्यवाद।